नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे YouTube चैनल floral Ayurveda में स्वागत है। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बहुत ही ज़्यादा गुणकारी औषधि यानी कि आंवला या Amalaki के बारे में जानेंगे। दोस्तों, आप सभी ने तो आंवले के बारे में सुना ही होगा और बहुत से लोगों लोग तो इसका प्रयोग भी किए होंगे। इस वीडियो को बनाने के पीछे हमारा उद्देश्य यह है कि हम आपको Ayurveda के अनुसार संपूर्ण जानकारी दें, उसके सेवन की विधि को जानें, कैसे हम किस प्रकार इसका सेवन करें, त्रिदोषों पर प्रभाव क्या पड़ता है इसका, यानी कि हमारे शरीर में वात पित्त कफ पर इसका क्या प्रभाव पड़ेगा, इसके गुणधर्म क्या-क्या है, इसके फ़ायदे क्या हैं, यानी कि हमें आंवले का सेवन करने से क्या-क्या लाभ प्राप्त होगा। तो चलिए दोस्तों, अपनी आज की ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। आंवला जो है वह वयस्थापन विरेचनोपग गण में रखा गया है, यानी कि जो हमारे एजिंग प्रोसेस को कम कर दे। इसका लैटिन नेम है Emblica officinalis, इसकी फैमिली है यूफोरबिएसी। इसके बहुत सारे पर्याय हैं जैसे कि Amalaki, धात्री, अमृता, आंवला, आंवला आदि नामों से भी जानते हैं। Amalaki से इसलिए बोलते हैं क्योंकि इसमें अम्ल रस प्रधान होता है। दोस्तों, अगर हम इसके वृक्ष यानी कि पेड़ को देखेंगे तो वो 20 से 25 फुट ऊंचा होता है। इसके जो पुष्प यानी कि जो इसके फ्लावर होते हैं वो क्लस्टर फॉर्म में होते हैं, यानी कि गुच्छों में लगे होते हैं। अब अगर हम इसके प्रॉपर्टीज़ की बात करें, यानी कि क्या-क्या इसके अंदर क्वालिटीज़ हैं, तो ये गुरु यानी कि हैवी, रुक्ष यानी कि ड्राई, शीत यानी कि कूल होता है, यानी कि ठंडा होता है। रस Ayurveda के अकॉर्डिंग छह रस होते हैं, मधुर, अम्ल, लवण, कटु, तिक्त, कषाय। तो इसमें पांच रस पाए जाते हैं, लेकिन लवण रस नहीं होता है और उन सब में अम्ल रस प्रधान होता है। इसका जो विपाक होता है यानी जो इसका टेस्ट होता है आफ्टर डाइजेशन वो मधुर होता है। वीर्य यानी कि पोटेंसी शीत होती है और ये तीनों दोषों को समन करने वाला होता है। ये अपने अम्ल रस से वात का समन करता है, मधुर रस और शीत गुण से पित्त का समन करता है, कसाय रस और रुक्ष गुण से ये कफ का समन करता है। इस प्रकार ये त्रिदोषों का समन करने वाला होता है और साथ ही साथ ये हमारे डाइजेशन में भी काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होता है। अगर किसी को अरुचि है यानी कि खाने की इच्छा नहीं हो रही है या अग्निमंद है जिसे भूख नहीं लग रही है, वो आंवले के चूर्ण का सेवन या उसके जूस का सेवन कर सकता है।
अगर हम श्वसन संस्थान की बात करें कि हमारे रेस्पिरेशन में क्या हेल्प कर रहा है, रेस्पिरेटरी सिस्टम में, तो अगर किसी को श्वास और कास की प्रॉब्लम है तो वो आंवले का चूर्ण ले सकता है, तो उसके साथ वो शहद के साथ आंवले का चूर्ण का सेवन करे। अगर किसी के बाल गिर रहे हैं या सफ़ेद हो रहे हैं तो उसे आंवले के रस से, स्वरस से बालों को धुलने से आ, ये समस्या दूर हो जाती है। आंवला एक अच्छा व्यवस्थापन है, यानी कि ये हमारी एजिंग प्रोसेस को कम करता है। और अगर किसी को अम्लपित्त यानी कि एसिडिटी की प्रॉब्लम है तो उसे आंवले का सेवन करना चाहिए। दोस्तों, अगर आप स्वरस यानी कि जूस ले रहे हैं आंवले का तो 10 से 20 एम एल लें। अगर आप चूर्ण फॉर्म में ले रहे हैं तो 3 से 6 ग्राम लें। तो इस प्रकार से अगर हम अपने एज के अकॉर्डिंग, दोषों के अनुसार, प्रकृति के अनुसार आंवले का सेवन करेंगे तो वो अवश्य ही हमें फ़ायदा करेगा, अवश्य ही हमारे रोगों का नाश करेगा। तो दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।